दीखे, आज तो हर सजनी जो है अपने सजना के लिए 16 सिंगार कर रही है और अगर इस साथ सिंगार में साथ सजना का मिल जाए तो भै, क्या कहने अब देखें ना, साइली का भी पहला करवा चोत है और साइली का श्रिंगार आज बहुत ही खास है क्योंकि सचिन उसको अपने हातों से जो सजा रहा है इस साल का करवा चौट सचिन और साइली के लिए बेहत खास है क्योंकि ये साइली और सचिन का पहला करवा चौट जो है अब बड़े ही समय बात साइली को अपने सचिन का साथ मिल गया है कई सारी परिशानिया आईं मगर कहते हैं प्यार की हमेशा जीत होती है और अब साइली अपने प्यार की लंबी उमर के लिए रख रही है करवा चौट का व्रत अब पती के लंबी आयू के लिए अगर साइली व्रत रखेगी तो सचिन कैसे पीछे रह सकता है सचिन आज अपनी साइली को अपने रंग में रंगना चाता है इसलिए तो उसने अपनी साइली का श्रिंगार खुद अपने हाथों से किया और देखिए वो मांगती का हो या हो साइली की चूडिया एक-एक गहने को वो खुद पहना कर साइली को तयार कर रहा है अब बात ऐसी है कि घर वाले कोई ना कोई साज़ शचेंगे जिसके चलते सच इनको लगेगा कि उसकी बीवी किसी से कम ना लगी इसलिए तो वो अपनी पत्नी का श्रिंगार खुद कर रहा है कि अरो अरो क्या पाती मेरा पहला कर बाच को थि अब मौका इतना खास है इसलिए तो साहिली एक एक रस में सारे परिवार वालों के साथ मिलकर निभा रही है मगर ये सचन कहां चले गए यहां सारी बीवियां अपने पती के साथ चंदा मामा का इंतजार कर रही है और जनाब सचन कहीं गायब हो गए है ये क्या सचन आपके वज़ा से साहिली को सुनना पड़ा सासु मा से ताने देखिए साहिली को अपने सचन पर पूरा विश्वास है लेकिन साहिली को आ रहा है चकर शुक्र है सचन आपका कि आप सही समय पर आ गए अपनी साहिली को बचाने के लिए मगर ये चंदा मामा कब आएंगे अब सीरियल में भले ही चंदा मामा को आने में समय है मगर आज हमारे साथ चंदा मामा भी है और सचन भी और इसलिए तो साहिली ने अपने सचन के साथ पूरी की अपनी करवा चौती पूजा और चांद को देख कर खोला अपना व्रत अब रियल लाइफ से परे देखिए कैसे कवर अपनी कोस्टार नेहा की टांक हिचाई कर रही है कि आखिर वो कैसे रियल लाइफ में रख सकती है अपना करवाचौत का व्रत ये खाना नहीं जोड़ सकती है, मैं को डाउट है ने बड़ मैं उपास रखती हूँ तो मैं भी मैं करूंगी लाइफ में कभी ना कभी ये तो करेगी हसी मजाग तो खूब हुई, मगर साइली और सचन ने तो अपना पहला करवाचौत मना लिया, साजबहू और साजश के साथ और उमीद करते हैं, इनके बीच का प्यार यूही बना रहे ABP News आपको रखे आगे